स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में आज हम लोग बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो की है 17 नॉबर 2021 को फर्स्ट शिफ्ट में रीजनी के प्रस्ण आये थे उनका सॉल्यूशन करेंगे आज हम लोग इससे पहले हम लोग ने बात क सब्सक्राइब करेंगे तो यह वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है लास तक जरूर देखिएगा और जो लोग हमारे साथ सब्सक्राइब कर लिजेगा यहां बिल्कुल फूरी सारी चीज़े पढ़ाई जाएंगी और आपका पूरा कोर्स कंप्लीट करा दिया ऐसे सवाल करने के लिए आप लोग पैटन देखेंगे कि क्या फॉलो हो रहा है यहां पर देख रहे होंगे कि S और T में अदला बदली हो गई है बाकी चीज़े आपकी सारी सेम है अगला आप लोग देख रहे होंगे कि S और U में अदला बदली हो गई है U के स्थान पर S आ आ गया है तो यहां पर भी एक होना चाहिए यहां पर दो हो जाना चाहिए यहां पर तीन हो जाना चाहिए तो अब आप इसी अंदाज़ा लगा सकते हैं बाकी चीजे सेम रहेंगी तो फिर आप यहां पर आ रहा है यहां पर आ रहा है यहां पर है एक दो तीन आ रहा है और कि उसी निश्चित कूट भाषा में नोशन को ये संख्या में लिखा गया है उसी भाषा में ब्यूटी फाई को किस रूप में लिखा जाएगा यही आपको बताना है तो देखिए ऐसा प्रस्ण आपको देखना है तो कैसे करेंगे यहां पर आप देख रहे होंगे पहले आप पर लेकिन आप पीछे से देखेंगे तो एक स्थान किता होता है 26 ऐसे ही आप बी का स्थान देखिए आगे से किता होता है दूसरा लेकिन पीछे से होता है 25 तो आप लोग को अगर जल्दी पेपर सॉल्ट करना है तो आप लोग क्या करेंगे यह सारे स्थान आगे और दो चार मिनिट जादा लगेगा लेकिन आपको याद नहीं करना पड़ेगा आप लोग ये कर सकते हैं बहुत लोग याद भी कर लेते हैं बच्चे जो याद नहीं करना चाहते हैं कोई बात नहीं आप लिखके भी कर सकते हैं तो जैसे सारी चीजे यहाँ पर देखे उल्टी U कितने पर होता है U आपका आजाएगा छट्वे स्थान पर U हो गया T किस स्थान पर आता है T आता है आपका यहां पर T आपका आजाएगा आठ्वे स्थान पर ठीक है आठ्वे क्या अठ्वे स्थान पर आएगा T आपका पीछे से अगर आप लोग देखेंगे तो T का पीछे से स्थान होता है कित्ता साथवा सॉरी, साथवा होता है इसको आप सही कर लिजे क्योंकि U के बाद ही तो T आता है तो T का स्थान कित्ता हो जाएगा साथवा मैं नियाद कर रखा है कभी-कभी confusion हो जाता है आई का इस्थान कितना होता है पीछे से I का इस्थान 18 होता है 8 और F का उल्टा स्थान क्या हो जाएगा 21 और Y का उल्टा स्थान हो जाएगा य तो बगल में होता है तो Y का स्थान दूसरा हो जाएगा अब आप लोग देख लीजे 25 22 26 6, 7, 18, 21 और 2, तो करेक्टान सर्फ हो जाएगा ऐ है, ऐसे आप लोग को ऐसे सवाल अटेम्ट करने हैं, अगला क्वेशन देख रहे हैं, 240 है, 208 है 268 है और 300 है, इन दोनों का अंतर निकालिए, आप लोग पहले देखेंगे, ऐसे सवाल आएंगे, तो देखेंगे, कम-कम डिफरेंस है, तो आप डिफरेंस निकालेंगे, अब जैसे 240 होता, और जस्ट आपका आजाता 600 कुछ, 650 फिर इसके बाद आजाता 1200 कुछ तो आप देखते कि हमको कुछ गुड़ा करना पड़ेगा, ज्यादा बड़ा संख्या होगी, तो गुड़ा करना पड़ेगा, कम छोटी संख्या होगी, अगल बगल जैसे 240 है, 290 आगिया तो आप देखें कुछ ने कुछ जोलना है ठीक है, ऐसे आपको चीजे करनी अंदाजा लगाना पड़ता है, तो यहाँ पर जैसे की 240 है, इसका अंतर निकालेंगे तो कितना आजाएगा, देखिए 14 कंतर है 208 और 278 में कितने गंतर है 20 कंतर है, फिर आप देखेंगे 22 कंतर है, तो अब कितने कंतर आना चाहिए, समयं दो-दो का है 21 अनुपात question mark है, 19 अनुपात 361 है, तो देखिए अगर आप लोग का SSC का paper दे रहे हैं, तो आपको 1 से लेकर 30 तक का square root जरूर याद होना चाहिए, अगर आप SSC CGL की त्यारी कर रहे हैं, तब आपको 30 तक होना चाहिए याद, otherwise आप 1 से लेकर 20 तक कर सकते हैं, ये तो बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, तब ही आप लोग सवाल तुरंट तुरंट बनेंगे, क्योंकि इसमें टाइम की बहुत पाबंदियां होती हैं, सच्छी के paper में, तो जैसे कि 16 के square देखेंगे, 256 होता है, 21 का 441 हो जाएगा, 19 का 361 होता है, तो अंसर क्या जाएगा, 441, अब हम ल सवाल करने के लिए, पासे वाले देखेंगे, कैसे करेंगे, देखेंगे कौन, दोनों पासे में कौन सी चीज कॉमन है, तो यहां देखेंगे, तीन कॉमन है, यहां भी तीन से लेंगे, और घड़ी के दिसा में चलेंगे, गोल, यहां भी है, तो गोल दिसा में चलेंगे, जैसे 3 है, तीन लिख लेंगे, फिर 3 के बाद गोल दिसम से लेंगे, तो 1 आरा है, फिर 4 आरा है, यहाँ हमने 3 पकड लिया, फिर 14 आरा है, फिर 15 आरा है, तो इसका मतलब क्या होगा कि 1 के विपरीत 2 है, 4 के विपरीत 5 है, सारी चीज़ जो चीज बची रह जाएगी, वही 3 के विपरीत आएगी तो तीन के विपरीत कौन सी संख्या बची है छे तो तीन के विपरीत कौन सी संख्या आजाएगी छे आजाएगी तो छे के सामने पूछा है तो छे के सामने तीन हो जाएगा ऐसे आप लोग को पासे वाले सवाल करने है अगला प्रसन देखते हैं एक निश आ जीजे देखिए हैं यहां पर लगाएंगे तब ही आपकी प्रैक्टिस बनेगे आपको समच में आएगा समा ची of यहां आप देखते होंगे कि के के जन्ट बाद में क्या आता है यानिके के जस्ट पहले के just पहले J आता है तो यहां हमने J लिख दिया पीछे चलेंगे पीछे से यहां पीछे चीजे चल रही है जैसे K के just पीछे क्या आता है? J आता है I के just पहले क्या आता है? H आता है I के just पहले H आता है L के एक पहले क्या आता है? K KLM याद होगा आपको L के पहले क्या आता है उसके बाद O के पहले क्या आता है N आता है उसके जी के पहले क्या आता है G के पहले F आता है तो आप देख रहे होंगे ये संख्या बनती हुई चली जा रही है आपको दिख रहा होगा ऐसे हम लोग ये भी कर लेंगे इसको ही हम लोग को एरक्राफ्ट का निकालना है तो एरक्राफ्ट लिख लीज़े यहां पर एरक्राफ्ट लिख लेंगे हम लोग हम लोग को एरक्राफ्ट लिख लेंगे हम लोग को एरक्राफ्ट निकालना है R के एक पहले Q आता है हम लोग ये भी लिख लेंगे उसके बाद देखेंगे C के एक पहले क्या आता है B आता है ये भी आपको पता होगा आप लोग पीछे से अंदाजर लगा लिजे और देख लिजे मैच कर लिजे आपका अंसर आ गया होगा भी तक B Q H Z आपको इतना ही करना है बाकी देखें किसी में नहीं आ रहा है आपका solution निकल कर आ जाएगा ऐसे ही जा पूरा मत निकाला करी वरना बहुत टाइम लगेगा इतना ही आ जाए आप लोग के लिए बहुत है उसके बाद अगला दिखेंगे प्रस्ण है ऐसे ही E और G के बीच में F आता है G और I के बीच में H आ जाएगा H और K के बीच में क्या आ जाएगा J आ जाएगा I, J, K K के बाद L आता है और फिर उसके बाद आएगा M यानि कि M तो आएगा ही एक संख्या M आ जाएगी उसके बाद हम लोग देखेंगे दूसरी संख्या क्या आ जानी चाहिए तो यहाँ पर देखेंगे U के बाद क्या आ रहा है A तो यानि की यह क्या हो रहा है ठीक है तो U में 5 जोड़ दीजे क्या जाएगा आपका A आ जाएगा जैसे की U के बाद V, W, X, Y, Z उसके बाद 5 अंक छोड़ के क्या जाएगा A आ जाएगा वापिस से उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर A के 5 बाद अंक जोड़ेंगे तो A का 5 बार जोड़ेंगे तो G आ जाएगा A प्लस 5 अंक जोड़ छोड़ दीजे आपका क्या जाएगा G आ जाएगा ऐसे ही आप करेंगे तो यहाँ पर K में 5 अंक जोड़ दीजे तो K के बाद क्या आएगा L 1 अंक, M 2, N 3, O 4, P 5 5 अंक छोड़ के अखरी क्या आएगा यह देखिए आपका क्या आएगा Y S की बाद हो रहे है S के बाद T 1, U 2, V 3, W 4, X 5 और X के बाद क्या जाएगा Y 5 बाद Y आजाएगा तो अंसर क्या जाएगा Y और M उमिद करता हूँ आपको चीजे समझ में आ गई होंग यहाँ पर 2 दो जोड़ी जा रही है इससे इससे और यहाँ से U A 5 पे अंतर पे है आपका आंसर ऐसे आ जाएगा अब अगला प्रस्ण हम लोग देखेंगे दिया है यदि दरपन को दाई और रखा गया हो तो फिर दिये गए सेन्योजन के दरपन प्रतिविंब कैसा बनेगा देखिए आपको यहाँ पर दिया है कि यहाँ पर दरपन रखा हुआ है यह आपका एक मिरर है यानि कि दरपन रखा हुआ है तो अगर दरपन रखा होगा तो आप क्या करेंगे यही चीज उठा के यह वाली चीज उधर भुमा के लियाएंगे यानि कि इधर घुमा कर लियाएंगे S वाली चीज इधर आ जाएगी Y वाली चीज इधर आएगी तो बनेगा क्या? हम बता देते हैं A बनेगा Y बनेगा उसके बाद आपका A बनेगा A सिधा ही सिधा बनता है अब जब आप इसको उठा के इधर रखेंगे तो A कमू ऐसे बनेगा या आपका A कमू बनेगा G उधर को जाएगा तो G आपका ऐसा कुछ बनेगा G उधर जाएगा G यू बनेगा X तो ऐसा ही रहेगा और S कमू S की तरफ ही रहेगा तो ऐसा बनेगा आप option में देख लिजे क्या करते हैं जस उठा के इधर रख देते हैं यानि कि S वाली सीज उठा के इधर रख दिया यूँ उठा के ऐसे रख देते हैं बस Y का इधर ही रहेगा बाकी चीजे उधर settle होती चली जाती है आप देख लिजे आपका correct answer 3 आ जाएगा दोनों में अंतर होता है ये देखे कथन निशकर्च वाली चीज आ गई है दिया गया है कि कथन एक है क्या कह रहा है कुछ तारे ग्रह है यानि कि कुछ तारे क्या है ग्रह है मान लेते हैं ये कुछ हमारे तारे हैं ये हमारे तारे हैं तार से लिख देते हैं कुछ तारे क्या है ग्रह है ये ग्रह लिख देते हैं को ये कुछ तारे हमारे ग्रह है और कुछ ग्रह क्या है धूमकेतु हैं कुछ ग्रह हमारे धूमकेतु हैं धूम लिख देते हैं अब हम लोग निशकल्स पर चलते हैं कुछ धूमकेतु ग्रह है त सारे कैसे होंगे यह कथन गलत हो गया तो क्या होगा केवल निसकर्ष एक अनुसाधान करता है अगला प्रस्ण है देखिए आपकी सामने दसवा प्रस्ण दो वर्ष पूर्व लिखा है टी की आयू दो वर्ष पूर्व हम वर्तमान आयू टी मान लेते हैं टी की तो दो पूर्व P-2 होगी तो यह equation हमारी बन गई question के अनुसार, अब क्या है वर्तमान में P की I.U. यानि वर्तमान में जो P की I.U. है, यह R की I.U. के 3 गुनी है, यानि के 3R के बराबर है यह छीज़ आपको समाज में आगी होगी अब यह 5 साल बाद P की I.U. कित्ती हो जाएगी 29 वर्ज तो 5 साल बाद P की आयू 29 वर्ज है तो मौझूदा आयू कित्ती होगी 5 घटा दीजें यानि कि इस समय P 27 वर्ज का है आर 8 वर्ज का हो जाएगा यहीं से आप देख रहे होंगे तो हमको आर की आयू नहीं है तो यदर जाएगा 2 हो जाएगा तो टी की वैल्य कितनी आ गई 46 करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा 46 हो जाएगा यासे ही आपको एक्जाम में सकते है जैसे आप दिवाइट देखेंगे तो डी का मतलब होता है दिवाइड है तो देखेंगे जो कट जा रहा पॉइंट में न आ रहा हो तो डी 18 से देखिए भी कट जा रहा च्ववन अठार से डी यहां पर है तो देखिए यह उप्सन तो नहीं हो सकता क्योंकि डिवा ना तो आपको पड़ेगा ही सी का अर्थ होता है गड़ा करेंगे तो येंगे कि गड़ा करेंगे कि मैंन है तो 130 में 3 माइनस करेंगे तो आपका 127 आएगा तो ये तो गलत हो गया सीधा सीधा तो आप इसी में रख लेंगे या नहीं भी रखेंगे तो आप सीधा आंसर बता सकते हैं आप रख भी लीजे जैसे की 45 divided by यानि भागे 5 सी का अर्थ है गुड़ा 7 एक अर्थ है प्लस 14 यहीं को निकालना है तो यह 9 गुड़ा 7 कित्ता हो जाएगा 56 पन नो गुड़े साथ 63 आजाएगा 63 63 में आप 14 जोड़ दीजे तो आपका क्या आजाएगा 77 आंसर निकल कर आजाएगा तो ऐसे ही आपको एक्जाम में करना है दो दो सगेंड की सवाल होते हैं आप रीजिन जल्दी करेंगे तो आपको मैच में उतना ही टाइम मिल अब आप देखेंगे यह वाला प्रस्न है कि यह आपको दिया हुआ है तो आप इसको कैसे करेंगे जड़ा देर आप लोग दिमाग में सोचिए इजी होता है ऐसे सवाल करना देखेंगे चली हम बताते हैं आपको क्या करेंगे या तो आप रिलेशन देखेंगे इन दोनों का इसका बीच का आएगा या इन दोनों के देखेंगे इसका बीच वाले का अंतर निकालेंगे तो आप कुछ भी दिमाग लगा के करेंगे जैसे आपकी चीज़े बनेंगी तो यहां पर आप देख रहे होंगे कि हम इन दोनों घटाएंगे 57 और 29 को घटाएंगे तो हमारा 28 बन रहा है 57 और 29 को घटाएंगे तो हमारा कित्ता बन रहा है 28 ऐसे ही आप देख रहे होंगे कि 72 में हमने 35 घटाएंगे तो हमारा क्या बन रहा है 37 ऐसे ही 38 में हम 33 घटाएंगे तो हमारा क्या बन रहा है 35 तो करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा 35 अब हम लोग अगला प्रस 2667 और 335 आप देखिए आप आपको कैसे करना है यह सवाल थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे निकल जाएगा तो देखते हैं जैसे कि 16 है और 9 दिया हुआ है तो हम दो दो का प्यर पकड़के चलेंगे क्योंकि देखेंगे कोई क्यूब का बन रहा है क्यूब बन रहा तीन का लेकिन 19 नहीं बन रहा मानते है जैसे कि 16 में 9 गया कितने गंटर आ रहा है 27 में हम क्या गटा रहे है 27 में इएक नट शाथ गटा रहे हैं या पर 7 16 में हमलोग 7 घटाएंगे 16 में हमने 7 घटाया तो क्या बचा 9 27 में हमने 8 घटाया तो 19 बचा 66 में हमने 9 घटाया permission कित्षा bathgeby 66 आइसे ही अब हम 10 घटाएंगे 335 में 10 घटा दिया तो क्या बनेगा तीन सो पत्चीस बनेगा यह देखिए दस घटाया तो हमारा क्या बना 325 ऐसे ही थोड़ा बहुत दिमाग तो आपको चलाना पड़ेगा जटिल का देखिए विलोम होता है शरल वैसे ही संकुचन का विलोम क्या हो जाएगा प्रसार हो जाएगा अगला देखिए पूछा है आप से पंदरवा प्रसार की मैथड को ऐसे लिखा गया है तो नॉर्मल को कैसे लिखा जाएगा तो इसमें हमको देखना है कि क्या बनेगा जैसे की हाँ M है M में हमने क्या जोड़ा एक एक अंग छोड़ा तो M N के बाद O आगया O आगया है यह चीज़ा आपको समझ में आ गई होगी उसके बाद हम देख रहे हैं कि E में हमने E में हम तीन अंग छोड़ रहे हैं E के बाद आएगा F G H और I तो I बनेगा यानि कि हम तीन इसमें जोड़ रहे हैं तो I आगया अब देखेंगे कि हम लोग सिर्फ और विशम संख्याई जोड़ रहे हैं जैसे कि T में हमने क्या जोड़ा 5 अंक छोड़ कर क्या आ गया हमारा आप देख रहे होंगे कि हमारा Z आ गया है ऐसे ही H में 7 अंक हमने जोड़ दिया तो क्या आ गया है ऐसे ही हम O में 9 जोड़ेंगे तो हमारा क्या जाएगा Y अब हम लोग यहाँ पर चलते हैं करके देखते हैं N में 1 संख छोड़ते हैं एक संख्या छोड़े एक जोड़े तो N के बाद क्या आता है O O छोड़ दिया तो क्या बनेगा P तो यहाँ पहली संख्या P बनी उसके बाद क्या संख्या है O O में हम लोग 3 संख्या छोड़ेंगे तो O में 3 संख्या छोड़ेंगे तो P छोड़ा Q छोड़ा R छोड़ा तो क्या बचा S S बचा उसके बाद R R है R में हम लोग कितनी 5 संख्य हैं छोड़ेंगे तो जैसे R है तो S छोड़ेंगे T, U, V, W छोड़ेंगे तो क्या बचेगा X तो P, S, X इसमें भी है तो हम लोग और आगे निकाल लेंगे उसके बाद जैसे R है हम M है, M में हम कितना जोड़ेंगे 7 तो जब आप M में 7 जोड़ेंगे तो आपका क्या निकल कर आ जाएगा U, तो P, S, X, U correct answer आपका तीसरा निकल कर आ जाएगा तो ऐसे ही चीज़े आपको थोड़ा बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा तो आपका answer निकल कर आ जाएगा यह दखिए सीटिंग अरेंजमेंट का कोशन है छे मित्र A, B, C, D E, F, 1 सीधी छतिद पंक्ती में उत्तर की और मुकर के बैठे हुए है तो देखते हैं चलिए यह सीधी लाइन में बैठे हुए है यानि कि कित्ते लोग हैं? 6 मित्र है 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 जगे हमने खाली कर ली है पहला क्या दिया हुआ है? B, F और C के 20 में बैठा है हम मान लेते हैं कि B, F और C के 20 में बैठा है हम मान लेते हैं कुछ भी यहां B क्या है? F और C के 20 में बैठा हुआ है यह सीधे समन में आ गई होंगी उसके बाद क्या दिया हुआ है E, C के दाएं और से तीसरा बैठा हुआ है तो देखे E और C में अंतर दिया हुआ है देखे E क्या है C के दाएं और से तीसरे स्थान पर बैठा हुआ है तो अब मान लेते हैं कि यहां पर E यहां पर होगा क्योंकि E जो है उसके तीसरे स्थान पर बैठा हुआ है उसके बाद दिया हुआ है कि D और E के ठीक और बगल में बैठा हुआ है यानि कि D E के ठीक दाइं और बैठा हुआ है तो D यहाँ पर बैठा होगा ठीक दाइं और तो यहाँ हो गया अब चीजे क्या बच रहे हैं सिर्फ A बच रहा है तो A हम लोग यहां लिख लेते हैं 6 ही वेक्ती है 5 का हमने बना लिया है एक बचा है तो आपसे पूछा है B के दाई और से दूसरे स्थान पर कौन बैठा है तो B यह है दाई और दूसरे स्थान क्या हो जाएगा A का तो A बैठा हुआ है यही आपसे पूछा गया है तो यह तो बनाना असान था यह तो तुरंथी बन गया है सत्रमा प्रसने देखेंगे हम लोग आपसे दिया हुआ है यह चीज पी यह चीज़े दी हुई है आप ऐसे सवाल करने के लिए क्या करेंगे आप जोड लीजे कित्ती संख्याएं है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सोला, सतरा, ठारा, उन्निच, बीस बीस संख्याएं है तो यह तो हम पांस-पांस में बाट ले यह तो हम चार-चार में बाट ले तो हम देख रहे हैं यहां से पीस से शुरुआत हुई है तो हम चार-चार में बाटेंगे हमने इसको बाट लिया इतने में फिर हमने इसको इतने में बाट लिया एक, दो, तीन, चार, पिर हम इसको ऐसे बाट लेंगे फिर हम इसको ऐसे बाट लेंगे हमने चार-चार में एक सेकेंड, गलत हो गया है, 4-4 में हमको बाटना है, तो यह 4 हम ऐसे बाटेंगे यहाँ, 1-2-3-4, यहाँ ऐसे बाटा हमने, उसके बाद 1-2-3-4, ऐसे बाटा है, 1-2-3-4 ऐसे बाट लिए हमने, हम लिख देते हैं यहां पर जगह की वज़े से आपको समझ में नहीं आगा P-R Q P S-P-Q-S P-R Q है तो हम चार-चार में बाटेंगे हम मान लेते हैं यहां से हमने इसको बाट लिया फिर यहां से हमने इसको बाट लिया फिर एक, दो, तीन, चार यहां से हम बाट लेंगे एक, दो, तीन, चार यहां से बाट लेंगे और चार ऐसे ही बटा है तो हम यहां पर देखेंगे आपसे क्या बन रहा है P-S-R Q बन रहा है फिर P-S-R Q यहां भी बन रहा है P-S-R Q यहां भी बन रहा है फिर यहां देखेंगे Q है आखरी में S है यही एक्वेशन बनेगे अब देखें यही अला बन रहा है तो आप बाट लेंगे तो पांच-पांच में जिस हिसाब से आपका चीज़ा बनेगा आप बाट लेंगे देखें इसी में आपको दिख रहा होगा यह वाली आकरिती सिर्फ इसी में दिख रही है बाकी किसी में नहीं दिख रही है आपको लग रहा होगा कि यह option C में दिख रही है लेकिन यह option C में आप देख रहे होगे कि यह जो है यह चोटा से square बन रहा है आपका यह नीचे वाल और ग्यानेश की तीन बेटियां हैं यानि की राधा और ग्यानेश की तीन बेटियां हम यहाँ पर राधा लिख लेते हैं और यहाँ पर ग्यानेश लिख लेते हैं यानि की ग्यानेश लिख लेते हैं यह राधा हो गई यह ग्यानेश हो गया इनकी तेन बेटिया हैं यह मनु तरने की शादी जैसे हुई है, तो इनकी शादी जैसे हुई है, सुस्मा की शादी किसे हुई है, अभैसे, सुस्मा की शादी अभैसे हुई है, तीसरा दमाध है कौन, यानि मनुजा का पती कौन हो जागा अखिल, क्योंकि ये तीसरा दमाध है, अखिल के दो बच्चे और रानी हो गई और आपकी जय की दो बेटियां है यह जय है जय की दो बेटियां कौन हो गई रिचा और नेहा हो गई ठीक है मिरदुल जो है अभेका इकलोता बेटा यानि मिरदुल है यह मिरदुल अभेका इकलोता बेटा है बाप से राधा और रानी की यानि कि रानी कौन राधा की बेटी मनुजा हो गई मनुजा की बेटी रानी हो गई तो यह क्या लगेंगी सीधा रानी ही तो लगेंगी रानी और राधा के रिलेशन क्या हो जाएगा नानी का देखिए कोई जैसे कि मा की बेटी की जो बेटी होगी वो नानी का ही तो संबंध लगेगा यहां से है 20 वा आपका दिया है कि कुछ तो रिलेशन है इन में और इसमें से आपको असंगत निकालना है कोन सा अलग है तीरों समान है और एक अलग होगा तो देखिए यहां पर आप लोग को देखना है कि यह कैसे पांचवे स्थान पर है आगे से वी पीछे से पांचवे स्थान पर है ऐसे आई आगे से कौन से स्थान पर है नौवे पर और पीछे से कौन से स्थान पर है नौवे पर है यह ठीक चल रहा है ऐसे ही देखेंगे एल आगे से 12 स्थान पर है O पीछे से 12 स्थान पर है P आगे से कौन से स्थान पर है 16 पर और S ही K पीछे से कौन से स्थान पर है 16 पर ऐसे ही H देख लेंगे H हमारा आगे से 18 स्थान पर है S पीछे से 18 स्थान पर है L क्यों से स्थान पर है आगे से 12 पर O 12 पर है ऐसे ही देखेंगे C पीछे से कौन से तीसरे पर है, X भी तीसरे पर है, यह सही है, जी हमारा साथमे स्थान पर है, लेकिन D कौन से स्थान पर है, पांचमे स्थान पर है, तो यह गलत हो गया, तो ऐसे आप लोग सवाल करेंगे आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, मैंने यह वो को ही देखके अनुमान लगा लिया था यहां पर देखिए हमको समझ में आ गया था कि आगे पीछे की बात चल रही है आपको चीज़े याद होंगे तो आपको भी सिधा देखते ही समझ में आ जाएगा एक किस्वा प्रस्ण है आपके सामने जैसे दिया हुआ है माता पिता और पुरुष में कौन साब इंडाग्राम बनेगा तो देखें माता तो इस तरी लिंग हो गई और पुरुष तो एक जाती होती है पुरुष के अंदर ही पिता आएगा तो यह आपका रिलेशन बन जाए अगला प्रस्ण हम लुग देखेंगे 22 आठमीट्र बैठे हुए हैं आठमीट्र एक गोल मेज के परिती हेक्नद्र की और अभीमुख करके बैठे हुए है तो देखें 8 मित्र है तो अगर गुलाई में बैठे हैं तो अब कैसे लगाएंगे एसे सवाल कैसे लगाते हैं दे दिशरी और चोथी हैं हम माल लेते हैं कि एक व्यक्ति है ये दूसरा तीन चार पांट छे साथ आठ देखे-आठ लोग यहां पर बन गए ऐसे ही आप बना देजिगा चार व्यक्तियों को बनाएंगे तो बस यह चार छे व्यक्तियों को बनाएंगे तो एक डंडी और खीच अब चुलर गया तो अब क्या धिया हुआ है धिया हुआ है तो यहांपर पी और और S के 20 में बैठा हुआ है T, W के 20 स्थान पर बैठा है तो देखे T और W में हमको नहीं पता है रिलेशन तो अभी हम T और W को नहीं सिड़ेंगे Q, S के एकदम 20 बगल में बैठा हुआ है यहां से हम देखे Q और S में पता है तो हमने रख दिया QS के 2 वगर में एकडम बैठा हुआ है T S के दाइए और तीसरी स्थान पर बैठा हुआ है जानि T S के दाइए और से अब देखिए अंदर के मुझ करके हुए बैठा है तो आप अपने आपको मान लेते हैं S के बाइए और से बैठा होगा डबलू यहाँ पर बना देते हैं, यू यहाँ बना दीजे, या यू यहाँ कर दीजे, डबलू यहाँ कर दीजे, वी यू और डबलू के बीच में बैठा हुआ है, अब आपको क्या दिया हुआ है, कि S और डबलू के बीच में कौन बैठा हुआ है, तो S और डबलू के कागज है ऐसे ऐसे मुड़ा हुआ है खोला जाएगा तो कौन से डाइग्राम बनेगा अब आप देखेंगे जैसे यह है कागज है आप इसको खोलेंगे तो एक बॉक्स यहां है तो एक इसके जस्ट बगल में भी बनेगा एक यहां पर जस्ट बगल में बनेगा अगर हम इतन प्राइंगल आप का यह चीजे बनेगी आप देख सकते हैं सीधे सीधे नहीं पर यह चार बन रहा है और आप देखेंगे कि यह चार बार ट्राइंगल भी बनेगा तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आप्छन नमबर ठी हो जाएगा इसको तो आप लोग पेपर फोल्डिंग कटिंग आप लोग को इजली आ जाएगी ये कुशन देखिए 24 वा ये थोड़ा सा देखिए अच्छा दिख रहा है लग रहा है कि होगा नहीं अब्स्ट्रैक्ट है लेकिन बनाना पड़ेगा कैसे नहीं होगा एक्जाम में हम लोग को रीजिनिंग में 25 में 25 ही लाएंगे तभी तो कुछ होगा जीके में तो जानते ही नमबर कड़ता है तो पच्चिस में पच्चिस रीजिनिंग में लाने बहुत आवस्चक होते हैं तो देखें एबस्ट्रैक्ट है ये ऐसे लिखा हुआ है उसी कूट भासा में इसको कैसे लिखेंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे कि ए में कितना अंतरा रहा है ए में साथ संख्या छोड़ी तो आई बना चलिए फिर बी में आई कैसे बना बी में हमने छे संख्या छोड़ी तो क्या बना आई बना ठीक है ऐसे ही S में हमने 5 संख्या छोड़ी देखिए अब कम होती जा रही है संख्या तो संख्या बनती चली जा रही है T में हम लोग ने 4 संख्या जोड़ी तो क्या बना Y बना बस अब तो आ जाएगा अब तो आ ही जाएगा अब I में हम लोग जब 7 संख्या जोड़ेंगे तो 5 संख्या के बाद क्या आ जाएगा N, M, O, P, Q, R, S तो यहाँ पर U आ जाएगा U आ गया अब हम लोग यही देखेंगे S में हम लोग 5 संख्या जोड़ेंगे तो कितना बन जाएगा यह क्या बनेगा यह y बन जाएगा फिर उसके बाद यह q बन रहा है गाई इस i में हम लोग साथ संख्या जोड़ेंगे तो यह q बन रहा है तो यह तो गलत दिख रहा है यह तो इन्होंने o लिख रखा यह तो गलत हो गया q बन रहा है आप लोग जोड़िए गाई देखिए i जैसे है i में हम ल, M, N, O, P, Q, यह Q बन रहा है यह तो गलत हो गया हमें लगता है मिस्प्रिंट होगा और करके देख लेते हैं यह वाला सही बन जाए यह वाला फॉलो कर रहा है तो S, T में हमने चार जोड़ा तो भी यह वाई बना उसके बाद I में हम तीन जोड़ेंगे तो क्या बन है यह भी गलत हो गया कुछ ने बन ला मुझे लगता है कि थोड़ा से मिस्प्रिंट होगा इसको क्यों होना चाहिए था इसको क्यों बना लीजे यह क्यों हो जाएगा तब आपका ऑन्सर सही आ जाएगा यह करेक्ट आंसर आपका बन जाएगा आप करके देख लीजिएग गाइज की यही होगा कि Q, U, Y, Y, M, Q, E, U बनेगा आप लोग मुझे कमेंट सेक्षन में जरूर बताएगा यही होगा शायद हो सकता है कुछ और मेथट से लेकिन मेरे हिसाब से क्यों आना चाहिए पच्छिसमा परस्न यह है कि देखिए अंग्रेजी सब्द कोस के अनुसार आप लोग को बनाना है इसको यहाँ पर देखिए C, R, E, E तो सम्में आ रहा है उसका D, D है लेकिन दूसरे में देखिए A आ रहा है तो पहला दो होगा उसके बाद D, D सम्में है लेकिन देखिए यहाँ पर आप लोग को दिख रहा होगा E, E पहले आता है तो पांचवा हो होंगे फिर देखेंगे टी है टी के बाद ए है यहां भी टी है लेकिन ओ है यह पहले आएगा तो चार हो जाएगा आखरीं बच्छा किया एक तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यह हमारे 25 के 25 प्रणसित है आप लोग को एक्जाम में 25 में 25 मांक्स लाने हैं तो हम लोग के साथ र जाए हिंदे